Hey everyone, welcome back to the channel. तो आज हम देखने वाले हैं Non Renal Excretion. तो प्रीवियस वीडियो हमने रीनल एक्सक्रीशन के बारे में बात की थी और रीनल एक्सक्रीशन में हमने बेसिकली किडनी के बारे में डिस्कस किया था, क्योंकि रीनल के अंदर केवल वही एक ऑर्गन होता है जिसके थ्रू क्या है ड्रग्स का एक्सक्रीशन होता है। तो किडनी के बारे में हमने सारी चीज़ें जान ली थी और उसमें जो है एक्सक्रीट कैसे होते हैं ड्रग्स, तो उनके बारे में भी हमने डिस्कस किया था। तो वो वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो जाकर उसे देख लेना। आज हम उसका अगला पार्ट देखने वाले हैं। इसके बाद ये जो एलिमिनेशन वाला पार्ट है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम बात करेंगे Non Renal Excretion. तो रीनल का मतलब होता है कि किडनी, आप बस इतना सिंपल याद रखो, रीनल मतलब किडनी। तो अगर रीनल एक्सक्रीशन की हम बात कर रहे हैं तो किडनी के द्वारा एक्सक्रीशन होता है ड्रग्स का, और अगर हम नॉन रीनल मतलब किडनी के बिना, है ना, तो ये होता है हमारा Non Renal Excretion. तो अगर किडनी के बिना हो रहा है तो मतलब जो हमारे अदर ऑर्गन्स हैं उनके थ्रू क्या एक्सक्रीशन हो रहा है। तो इस तरह से आपको चीज़ों को ध्यान रखना है। तो बेसिकली जो Non Renal Excretion रहता है तो इसमें किडनी इन्वॉल्व नहीं होती है, किडनी नहीं होती है इसमें, और बाकी के बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं या फिर बहुत सारे बॉडी के अलग अलग सिस्टम होते हैं, उनके थ्रू क्या ड्रग्स का एक्सक्रीशन होता है। तो इन्हीं के बारे में हम Non Renal Excretion में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Biliary एक्सक्रीशन की, और इसको हम जो एंटेरोहेपेटिक साइकिलिंग भी बोल सकते हैं। तो ये क्या एक तरह की साइकिलिंग होती है। साइकिलिंग का मतलब है कि एक ड्रग क्या है ब्लड स्ट्रीम के अंदर होता है, ब्लड स्ट्रीम के बाद वो क्या है लिवर के अंदर पहुंचता है, और लिवर उसे वापस से क्या है जो इंटेस्टाइन होती है स्मॉल इंटेस्टाइन, तो वहाँ पर उसे भेज देता है। उसके बाद जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है तो वो फिर से उस ड्रग को जो रीएब्जॉर्ब करके वापस उसे ब्लड स्ट्रीम में भेजती है, और वहाँ से वो ट्रांसपोर्ट होकर वापस से लिवर के पास पहुँचता है और लिवर उसे फिर से भेज देता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो ये क्या इस तरह से एक साइकिलिंग चलती रहती है, इसको हम बोलते हैं एंटेरोहेपेटिक साइकिलिंग। और ये जो साइकिल है ये क्या मल्टीपल टाइम चलती है, और इससे क्या होता है कि जो ड्रग होता है तो या तो उसका जो ड्रग का जो एक्शन रहता है वो क्या है थोड़ा उसकी जो ड्यूरेशन है वो इंक्रीज हो जाती है, और या फिर क्या है जो ड्रग का जो कंसंट्रेशन रहता है बॉडी के अंदर वो क्या इंक्रीज हो जाता है। तो इससे क्या है दो बेनिफिट होते हैं। तो यहाँ पे अब हम बात करेंगे Biliary एक्सक्रीशन की, कि Biliary के जो बाइल जूस रहता है तो उसके थ्रू क्या एक्सक्रीशन कैसे होता है। तो सबसे पहले क्या है आपको बाइल के बारे में थोड़ा समझना होगा। तो वैसे तो आप बाइल जूस के बारे में जानते ही होंगे कि इसको क्या है लिवर सेल्स के द्वारा बनाया जाता है, और ये क्या है जो फैट्स का जो डाइजेशन होता है तो उसमें हमारी मदद करता है जो बाइल जूस रहता है। इसका जो स्टोरेज रहता है बाइल जूस का, क्योंकि इसे लिवर सेल्स के द्वारा इसे प्रोड्यूस किया जाता है, तो उसके बाद इसका क्या स्टोरेज भी होता है एक जगह पे, तो गॉल ब्लैडर के अंदर क्या इसका स्टोरेज होता है जो बाइल जूस रहता है। और जब क्या है बाइल जूस की ज़रूरत होती है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, तो उसके अंदर क्या रिलीज कर दिया जाता है गॉल ब्लैडर के द्वारा। ओके, तो जब भी हम क्या खाना खाते हैं तो खाने में क्या है फैट्स के अमाउंट होते हैं, तो वो क्या हमारे स्टमक में पहुंचता है, वहाँ उसका डिग्रेडेशन होता है खाने का। उसके बाद वो क्या है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में टूट जाता है, फिर वो क्या स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचता है, तो वहाँ पे क्या है खाने के अंदर कुछ फैट्स भी होते हैं। तो ये जो बाइल जूस होता है तो ये क्या उन फैट्स के डाइजेशन में हमारी हेल्प करता है, है ना।
तो बेसिकली क्या है कि जब खाना स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचेगा तो गॉल ब्लैडर क्या उसमें थोड़ा सा बाइल जूस रिलीज कर देगा, जिससे वो फैट्स होंगे तो वो क्या अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएंगे। बाइल जूस वहाँ पे रिलीज किया जाता है तो जितना यूज होना रहता है बाइल जूस का तो वो तो हो ही जाता है, और जो बचता है तो उसे क्या वापस से क्या उसे रीएब्जॉर्ब किया जाता है इंटेस्टाइन की जो बॉल्स होती है उनके द्वारा, और फिर से उसे रिसाइकिल बैक कर दिया जाता है लिवर के पास, है ना। तो जो बाइल जूस होता है वो क्या वेस्ट नहीं होता है, जितना ज़रूरत होती है फैट्स के डाइजेशन में तो वो तो काम यूज में ले ही लिया जाता है, लेकिन क्या है जो बचता है वहाँ पे जो बाइल जूस रहता है इंटेस्टाइन के अंदर तो उसको वापस से क्या है इंटेस्टाइन उसे रीएब्जॉर्ब करती है, है ना, और वापस उसे लिवर के पास भेज देती है, और लिवर क्या है फिर से उसे वापस से स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर भेज देता है। तो एक तरह की क्या है एंटेरोहेपेटिक साइकिलिंग होती है। तो चाहे हम ड्रग्स की बात कर रहे हो, है ना, चाहे हम बात कर रहे हो बाइल जूस के सीक्रेशन की, तो ये क्या एक तरह की साइकिल में चलते हैं कि लिवर क्या है वापस से बाइल जूस को प्रोड्यूस करेगा, गॉल ब्लैडर में भेजेगा, और गॉल ब्लैडर क्या करेगा फिर से उसे इंटेस्टाइन में भेजेगा, और इंटेस्टाइन उसे रीएब्जॉर्ब करके वापस से लिवर में भेजेगी। तो इस तरह से क्या है एक तरह से साइकिल चलती रहती है। तो इसी को हम बेसिकली क्या है एंटेरोहेपेटिक साइकिलिंग बोलते हैं। ड्रग वाला मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था तो वो भी क्या है सूट करता है उस पर। तो ये साइकिल तो चलती रहती है, लेकिन फिर भी क्या है थोड़ा बहुत बाइल जूस बच जाता है, तो वो जो बचा हुआ जो लेफ्ट ओवर जो बाइल जूस होता है तो उसको क्या है जो फीसेज वगैरह रहती है तो उनके थ्रू क्या है बाहर एक्सक्रीट कर दिया जाता है। ओके, तो इतना आपको याद रखना है कि फैट्स के डाइजेशन में यूज हो जाता है एक पार्ट बाइल जूस का, एक जो पार्ट होता है वो वापस से क्या रीएब्जॉर्ब होके लिवर के पास भेज दिया जाता है, और फिर भी क्या थोड़ा बहुत लेफ्ट ओवर बच जाता है बाइल जूस का तो उसको क्या है एक्सक्रीट कर दिया जाता है फीसेज के थ्रू। ओके, और फंक्शन की हम बात करें तो जैसा कि आपको पता ही है कि फैट के डाइजेशन में और उसका जो एब्जॉर्प्शन होता है फैट्स का तो उसमें ये मदद करता है। अब हम बात करते हैं कौन कौन से ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो कि बाइल जूस के थ्रू एक्सक्रीट किए जाते हैं। अब एक्सक्रीट कैसे किए जाते हैं ये मैंने आपको बता दिया है कैसे एक्सक्रीट किए जाते हैं। कि मान लीजिए कि वो क्या है फैट्स वगैरह के डाइजेशन में मदद कर रहा है। अब वहाँ पे क्या है, जैसे मैंने आपको ड्रग वाला एग्जांपल दिया था ना कि वहाँ पे जो है ड्रग का एब्जॉर्प्शन होता है, वहाँ पे वो ब्लड स्ट्रीम में पहुँचते हैं, फिर उन लिवर के पास पहुँचते हैं और लिवर क्या है वो वापस से उन्हें इंटेस्टाइन के अंदर भेज देता है, है ना। अब जब क्या इंटेस्टाइन के अंदर पहुंच जाएगा तो वो क्या है बाइल जूस के अंदर मिक्स हो जाते हैं, क्योंकि इंटेस्टाइन में बाइल जूस भी रिलीज होता है, तो वो क्या है बाइल जूस के साथ मिक्स हो जाते हैं वो ड्रग्स, तो वापस से वो रीएब्जॉर्ब नहीं हो पाते हैं, और रीएब्जॉर्ब नहीं हो पाते हैं तो वो क्या है फीसेज के थ्रू जो बॉडी से बाहर एलिमिनेट हो जाते हैं। और एक और तरीका होता है कि ड्रग क्या है ब्लड स्ट्रीम के अंदर है तो वो क्या है लिवर के पास पहुंचेगा और लिवर उन्हें वापस से इंटेस्टाइन में भेजेगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो वहाँ पे क्या है वो बाइल जूस के साथ मिक्स हो जाएंगे। अब जो बाइल जूस और जो ड्रग है तो वो क्या है वापस से जो इंटेस्टाइन के द्वारा एब्जॉर्ब करके फिर से उन्हें क्या लिवर के पास भेज दिया जाएगा, तो लिवर क्या उन्हें फिर से मेटाबोलाइज करेगा, तो इस तरीके से भी उनका एक्सक्रीशन हो सकता है। तो यहाँ पे क्या है आपने देख लिया बेसिकली कि बाइल जूस से उनका एक्सक्रीशन कैसे हो रहा है। अब हम बात करते हैं कि कंपाउंड्स कौन कौन से होते हैं जिनका एक्सक्रीशन हो सकता है बाइल जूस की वजह से।
तो सबसे पहले इन्हें तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया है, कौन कौन से ऐसे कंपाउंड्स होते हैं। पहले ग्रुप ए की हम बात करते हैं। तो ग्रुप ए में हम उन कंपाउंड्स को ले लेते हैं जिनके जो लेवल्स रहते हैं वो क्या है बाइल जूस में और जो ब्लड प्लाज्मा रहता है तो उनके अंदर क्या बराबर रहता है, है ना। तो ऐसे जो कंपाउंड्स होते हैं वो क्या है, सोडियम हो गए, पोटेशियम, क्लोराइड आयंस और जो ग्लूकोज हो गए। तो इनका जो लेवल रहता है वो प्लाज्मा के अंदर, जो ब्लड प्लाज्मा रहता है उसके अंदर और जो बाइल जूस रहता है दोनों के अंदर क्या है बराबर रहता है। सेकंड जो ग्रुप बी आते हैं तो उसमें वो कंपाउंड्स आ जाते हैं जिनका जो लेवल होता है वो क्या है बाइल के अंदर तो हायर रहता है, लेकिन उनका जो ब्लड प्लाज्मा के अंदर जो लेवल रहता है वो क्या है थोड़ा सा कम होता है बाइल के कंपेयर में। तो इसमें बेसिकली एग्जांपल आ जाते हैं बाइल सॉल्ट्स हो गए, बिलीरुबिन, ग्लूकोरोनाइड हो गया और क्रेटिनिन वगैरह। तो इस तरह के जो कंपाउंड्स होते हैं तो उनका एक्सक्रीशन क्या है बाइल के थ्रू हो जाता है। और ग्रुप सी की हम बात करें तो जो बेसिकली क्या है जो उनके जो लेवल्स रहते हैं ग्रुप सी वाले कंपाउंड्स के, तो उनके जो लेवल्स हैं वो क्या है बाइल जूस में तो कम होते हैं, लेकिन क्या है उनका जो लेवल है वो ब्लड प्लाज्मा में ज़्यादा रहता है। ओके, तो ये हमारे ग्रुप सी के कंपाउंड्स हो जाते हैं। एग्जाम्पल सुक्रोज हो गया, इन्यूलिन हो गया, फॉस्फेट्स हो गए, फॉस्फोलिपिड्स हो गए और कुछ म्यूकोप्रोटीन्स वगैरह होती हैं, तो हमारे ग्रुप सी में आ जाती हैं। ओके, तो ये बेसिकली क्या है तीन ग्रुप में जो आपको कंपाउंड्स दिख रहे हैं तो इनका एक्सक्रीशन होता है बाइल जूस की वजह से। ओके, तो ये तो हमारा हो गया बाइल जूस से कैसे जो है मतलब Biliary एक्सक्रीशन कैसे होता है, तो इतना आपके समझ में आ गया होगा, एग्जाम के लिए सफिशियंट है। सेकंड हम बढ़ते हैं पल्मोनरी एक्सक्रीशन की तरफ। पल्मोनरी एक्सक्रीशन का क्या मतलब है? तो बेसिकली पल्मोनरी का मतलब रहता है कि लंग्स के द्वारा उसका एक्सक्रीशन हो रहा है, है ना। तो इसे हम पल्मोनरी एक्सक्रीशन बोलते हैं। बेसिकली क्या है, अब लंग्स में हम क्या देखते हैं, लंग्स क्या काम करते हैं, वो क्या गैस का एक्सचेंज करते हैं, ऑक्सीजन अंदर लेते हैं, CO2 को बाहर निकालते हैं। तो हम बेसिकली क्या बोल सकते हैं कि कुछ हमारे ऐसे ड्रग्स होते हैं जो क्या वॉलेटाइल होते हैं नेचर में। वॉलेटाइल मतलब उड़ जाते हैं नेचर में, ऐसे होते हैं क्या उड़ जाते हैं, जैसे पेट्रोल होती है ना, वॉलेटाइल होती है नेचर में, तो जैसे हम उसे बाहर रखते हैं तो वो क्या उड़ जाती है नेचर में, एनवायरनमेंट में। तो इसी तरह से कुछ ड्रग्स हमारे ऐसे होते हैं जो क्या गैसियस फॉर्म में होते हैं, तो उनका जो एक्सक्रीशन है वो क्या है लंग्स के थ्रू हो जाता है। और इसका एक एग्जाम्पल आपको दिख जाएगा एनेस्थीसिया। तो बेसिकली जो पल्मोनरी जो रूट रहता है ना, तो उसके द्वारा जो एनेस्थीसिया रहता है उसको एब्जॉर्ब किया जाता है और उसी के द्वारा क्या है उसे बाहर रिमूव किया जाता है, है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और ये जो बेसिकली जो एंट्री रहती है ना, जैसे एनेस्थीसिया की हम बात करें तो ये क्या है लंग्स के अंदर से ब्लड स्ट्रीम में कैसे पहुंचेगा, ये क्या है बाय the simple diffusion, है ना। डिफ्यूजन की जो प्रोसेस होती है ना, तो उसके थ्रू क्या है ये हमारे बॉडी के अंदर पहुंचेगा। कुछ हमारी गैसेज वगैरह रहती हैं, जैसे नाइट्रस ऑक्साइड होगी, है ना, तो ये क्या है ब्लड के अंदर बहुत ही ज़्यादा लेस सॉल्यूबल होती है, है ना, क्योंकि जो सॉल्युबिलिटी है वो कम होती है। तो ये क्या है बॉडी को आसानी से छोड़ देती है, मतलब आसानी से मतलब बॉडी से बाहर निकल सकती है। तो इसका जो एक्सचेंज होता है यानी इसका जो एक्सक्रीशन होता है नाइट्रस ऑक्साइड का, तो वो भी क्या है हमारा लंग्स के थ्रू होता है, पल्मोनरी रूट से होता है। इसके अलावा हम बात करें तो जो लंग्स होते हैं वो क्या है उन मतलब सबस्टेंस के लिए एग्जिट पॉइंट का काम करते हैं जो क्या है ब्लड में अच्छे से जो है डिजॉल्व हो जाते हैं।
और जो टिश्यूज होते हैं उसमें अच्छे से जो है डिजॉल्व हो जाते हैं। जैसे हम एल्कोहल की बात करें, इसका एक एग्जाम्पल है, तो एल्कोहल क्या है ब्लड के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाता है, उसका जो एक्सक्रीशन है वो भी क्या है लंग्स के द्वारा किया जा सकता है, है ना। तो बेसिकली यहाँ पे जो पल्मोनरी रूट रहता है ना, तो इसमें उन ड्रग्स का जो एक्सक्रीशन होता है जो या तो गैसियस फॉर्म में होते हैं, है ना, या फिर क्या है वॉलेटाइल होते हैं नेचर में। तो बस इतना आपको ध्यान रखना है। और कुछ मतलब फैक्टर्स होते हैं जो कि अफेक्ट कर सकते हैं पल्मोनरी एक्सक्रीशन को, जैसे ब्लड फ्लो क्या अगर कम है लंग्स के अंदर तो एक्सक्रीशन प्रॉपर नहीं हो पाएगा, ब्रीथिंग रेट कैसी है, और सॉल्युबिलिटी जो सबस्टेंस की होती है वो कितनी ज़्यादा है, है ना। तो ये तीनों के तीनों जो फैक्टर होते हैं तो ये क्या है पल्मोनरी एक्सक्रीशन को अफेक्ट कर सकते हैं। और नेक्स्ट आता है हमारा सलाइवरी एक्सक्रीशन। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा मतलब आसान सा है। तो बेसिकली ये जो सलाइवा का जो पीएच रेंज रहता है तो वो 5.8 से 8.4 तक रहता है, ये इसकी रेंज रहती है। ऐसे ड्रग्स जो क्या है ईजिली जो डिजोल्व हो जाते हैं फैट्स के अंदर, तो वो क्या है आप पैसिवली जो एग्जिट कर सकते हैं सलाइवा से, है ना, यानी पैसिव डिफ्यूजन की वजह से क्या है सलाइवा के थ्रू वो एग्जिट कर सकते हैं। मैकेनिज्म की हम बात करें कि काम कैसे करता है ये सलाइवा के थ्रू ड्रग जो एक्सक्रीट होते कैसे हैं, तो बेसिकली क्या है जब जो ड्रग होता है ना, मान लीजिए हमने कोई ड्रग लिया, वो हमने क्या है खाया, तो वो क्या हमारे मुंह के अंदर है, वो क्या डिजोल्व हो गया सलाइवा के अंदर। तो कुछ जो मतलब ड्रग का अमाउंट होता है तो वो क्या ईजिली जो है क्रॉस कर जाता है जो टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स वाले, है ना, तो उन टिश्यूज को क्रॉस करके वो सलाइवरी ग्लैंड्स के अंदर पहुंच जाते हैं। और जैसे कि आपको पता है कि जो सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं तो वो क्या सलाइवा का प्रोडक्शन करके उसे बाहर भेजती हैं वापस से। तो अगर वो सलाइवरी ग्लैंड्स के अंदर चला जाएगा वो ड्रग, तो वो क्या वापस से सलाइवा के साथ क्या एक्सपेल कर दिया जाएगा, वापस उसे बाहर निकाल दिया जाएगा मुंह के अंदर, है ना। तो फिर हमें क्या थोड़ी कड़वी कड़वी फीलिंग आएगी, मतलब ड्रग्स का एक्सक्रीशन हो रहा है, है ना। और अगर हम बात करें जो फैट सॉल्यूबल जो ड्रग्स रहते हैं तो उनका जो एक्सक्रीशन रहता है तो वो क्या सलाइवा के थ्रू हो सकता है, मतलब थोड़ा ज़्यादा होता है। तो मतलब मोटा मोटा मैं आपको बता दूं कि ये जो सलाइवरी जो एक्सक्रीशन रहता है ना, तो इसका जो एक्सक्रीशन जो रेट होता है तो ये क्या काफ़ी कम होता है। तो आप बस इसे ऐसे समझ लीजिए कि जब भी आप कोई टैबलेट खाते हैं मुंह के थ्रू, तो मतलब उसका जो कुछ अमाउंट है वो क्या है सलाइवा के साथ मिक्स हो जाता है, बाकी टैबलेट के अंदर चली जाती है और वो ब्लड में जाके मिक्स हो जाती है। लेकिन जो मुंह में जो सलाइवा में थोड़ा सा ड्रग्स बचा है ना, तो वो क्या करता है कि टिश्यूज को क्रॉस करके सलाइवरी ग्लैंड्स के अंदर एंट्री कर जाता है, और वो फिर से क्या है वापस से सलाइवा के थ्रू उन्हें बाहर निकाल दिया जाता है, उसको क्या एक्सपेल कर दिया जाता है। तो फिर से हमारा मुंह थोड़ा कड़वा कड़वा लगने लगता है। इसका मतलब क्या है ड्रग क्या वापस से जो है टिश्यूज के अंदर गया, लेकिन फिर से उसे वापस से एक्सक्रीट कर दिया गया, है ना, निकाल दिया गया। तो उसके बाद हम क्या है जैसे थूक देते हैं ड्रग को, है ना, या फिर क्या हम उसे निगल जाते हैं जो सलाइवा थोड़ा कड़वा कड़वा लगता है। तो इस तरीके से क्या बेसिकली उसका एक्सक्रीशन होता है। तो मतलब ये बहुत ही कम होता है, ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत सारा ड्रग्स का जो एक्सक्रीशन होता है सलाइवा के थ्रू, मतलब ये तो मतलब बहुत ही कम अमाउंट रहता है। तो इसलिए क्या है मतलब इसे बस आप ऐसे ही समझ सकते हो। और हमें पता है कि मतलब जब एक्सक्रीशन होता है तो थोड़ा सा बिटर टेस्ट रहता है मुंह के अंदर, तो मतलब ये कि एक तरह का सिग्नल होता है कि हाँ मतलब सलाइवा के थ्रू एक्सक्रीशन होता है ड्रग्स का।
एग्जाम्पल्स की हम बात करें तो कैफीन का, फेनिटोइन और थियोफाइलिन, ये कुछ ऐसे ड्रग्स हैं जो क्या है सलाइवा के थ्रू उनका थोड़ा बहुत एक्सक्रीशन हो जाता है। और बेसिकली क्या है जो पूरा का पूरा जो ड्रग रहता है तो उसका एक्सक्रीशन तो किडनी के थ्रू ही होगा, लेकिन छोटा सा जो पार्ट जो सलाइवा में मिक्स हो गया तो उसका एक्सक्रीशन क्या है सलाइवा के थ्रू ही होता है। नेक्स्ट आता है mammary Excretion. तो mammary Excretion में बेसिकली बहुत छोटे अमाउंट के जो ड्रग्स होते हैं ना, मतलब बहुत ही एक छोटा अमाउंट, जितना भी हमने ड्रग खाया है तो उसका लगभग 1% जो हिस्सा होता है तो बस इतना ही मतलब एक्सक्रीशन हो सकता है mammary Excretion के थ्रू, है ना। तो बेसिकली ये जो 1% जो ड्रग्स का जो एक्सक्रीशन हो रहा है तो ये क्या है ब्रेस्ट मिल्क के द्वारा होता है। तो जब क्या है बच्चे वगैरह दूध पीते हैं ना ब्रेस्ट के थ्रू, तो बेसिकली उसमें से जो ड्रग्स होते हैं तो वो क्या है ब्रेस्ट में जो मिल्क होता है तो उसमें मिक्स हो जाते हैं और वो क्या बच्चे के अंदर चले जाते हैं। तो इस तरीके से क्या है मतलब एक्सक्रीशन ही हो रहा है एक तरह से ड्रग्स का कि वो क्या है ब्रेस्ट मिल्क के साथ मिलके बाहर निकल रहे हैं, है ना। लेकिन ये जो अमाउंट होता है इतना कम होता है कि मतलब बच्चे को भी नुकसान नहीं पहुंचा पाते हैं। लेकिन ये जो एक्सक्रीशन हो रहा है तो ये क्या है नॉर्मली होता है, मतलब बहुत कम अमाउंट में होता है, इसलिए क्या कोई फर्क नहीं पड़ता है एक तो। लेकिन कुछ हमारे स्ट्रॉन्ग ड्रग्स होते हैं जैसे बार्बिचुरेट्स हो गए, है ना, इसके अलावा क्या है मॉर्फिन हो गया, तो ये हमारे कुछ ऐसे मतलब ड्रग्स रहते हैं जो क्या काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं नेचर में। तो ये क्या कर सकते हैं कि हार्मफुल जो इफेक्ट्स वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं बच्चों के अंदर, है ना। तो जब क्या है वो ब्रेस्ट मिल्क को फीड करते हैं बच्चे, तो अगर ये वाले ड्रग्स अगर प्रेजेंट हुए ब्रेस्ट मिल्क के अंदर जैसे बार्बिचुरेट्स या फिर मॉर्फिन, तो ये क्या कर सकते हैं बच्चे को जो है हार्म कर सकते हैं, है ना। तो ये मतलब प्रॉब्लम हमें देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर ये वाले ड्रग्स नहीं होते हैं, अदर जो ड्रग्स होते हैं तो उनका अमाउंट इतना कम होता है कि मतलब वो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो एक तरह से क्या है एक्सक्रीशन ही हो रहा है जो क्या है ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू हो रहा है, इसलिए हम इसे mammary Excretion बोलते हैं। पोटेंशियल एडवर्स इफेक्ट की हम बात करें तो जैसे जो टेट्रासाइक्लिन्स है तो ये क्या है बच्चे के जो टूथ का जो डिस्कलरेशन रहता है तो उसको जो कॉज कर सकते हैं अगर ये क्या है ब्रेस्ट मिल्क के अंदर प्रेजेंट होते हैं। अगर क्या है सल्फोनामाइड्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं तो ये क्या करते हैं बिलीरुबिन के साथ जो इंटरेक्ट करते हैं और क्या है जॉन्डिस को जो कॉज कर सकते हैं बच्चों के अंदर। और निकोटीन वगैरह अगर प्रेजेंट है, अगर क्या मदर स्मोकिंग वगैरह करती हैं तो उसके जो ब्रेस्ट मिल्क होगा उसमें क्या निकोटीन की मात्रा भी हो सकती है, तो ये भी क्या है पास होके बच्चों के अंदर जो पहुंच सकती है। तो ये भी क्या है कुछ जो है हार्मफुल इफेक्ट वगैरह शो करेगा। तो ये हो गया हमारा mammary Excretion. अब हमारा स्किन एक्सक्रीशन आता है, है ना। तो स्किन के थ्रू जो एक्सक्रीशन कैसे होता है, तो स्किन में क्या है स्वेट ग्लैंड्स होती हैं, स्वेट पोर्स होते हैं, तो उनके थ्रू क्या है ड्रग्स का जो एक्सक्रीशन होता है, है ना। तो बेसिकली क्या है स्किन में क्या है जो पीएच पार्टीशन रहता है तो उसके बेसिस पे क्या है एक्सक्रीशन होता है, है ना। और स्वेट के साथ क्या है जो ड्रग्स है वो क्या बाहर निकलते हैं। तो इसमें बस आपको इतना याद रखना है कि इसमें जो ड्रग्स होते हैं तो उसमें बहुत ही कम अमाउंट में जो एक्सक्रीशन होता है स्किन के थ्रू, इसलिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में जानना। लेकिन बस आप इतना इतना याद रखो कि पीएच पार्टीशन के थ्रू एक तो क्या एक्सक्रीशन होता है, दूसरा स्वेट के साथ जो ड्रग्स बाहर निकलते हैं, और ये जो एक्सक्रीशन होता है तो इसकी वजह से क्या हमें स्किन कंडीशंस में कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। जैसे कंडीशन होती है जैसे हम यूटीकारिया बोलते हैं। यूटीकारिया का एक कंडीशन होती है जिसमें जो स्किन होती है तो वो क्या रेड रेड हो जाती है और छोटे छोटे बम्प्स बन जाते हैं, मतलब स्किन थोड़ी उठी उठी हो जाती है, उस पर खुजली भी मचती है, रेडनेस भी आ जाती है।
है ना। तो इसको हम जो यूटीकारिया बोलते हैं। और ये क्या है, जो ड्रग जो है एक्सक्रीट हो रहे हैं स्किन के थ्रू, उसकी वजह से जो कॉज हो सकती है। और या फिर क्या है, हमें डर्मेटाइटिस जो स्किन इन्फ्लामेशन रहती है तो उसकी कंडीशन भी हमें देखने को मिल सकती है। एग्जाम्पल्स की हम बात करें कौन कौन से कंपाउंड्स एक्सक्रीट हो सकते हैं, तो benzoic acid, salicylic acid, alcohol, heavy metals में मरकरी, लेड, आर्सेनिक, इस तरह के जो कंपाउंड्स हैं तो वो क्या है स्किन के थ्रू जो एक्सक्रीट हो सकते हैं। और जब ये एक्सक्रीट होते हैं तो स्किन में हमें ये प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। तो ये हो गया स्किन एक्सक्रीशन। सबसे लास्ट आता है वो आता है हमारा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल एक्सक्रीशन। तो ये क्या है, पेट के थ्रू जो ड्रग हम लेते हैं, मुंह के थ्रू हमने कोई ड्रग लिया तो वहाँ से क्या उसका एक्सक्रीशन हो सकता है। अब बेसिकली क्या है, आप सोच रहे होंगे कि उसका एक्सक्रीशन वहाँ से कैसे हो सकता है। ड्रग जो हम पेट के थ्रू लेते हैं तो वो क्या इंटेस्टाइन में जाके एब्जॉर्ब हो जाता है पूरे तरीके से और ब्लड स्ट्रीम में पहुंच जाता है। तो वहाँ पे हो क्या रहा है, मतलब एक्सक्रीशन कैसे हो रहा है। तो बेसिकली क्या रहता है कि जब क्या है ड्रग हम मुंह के थ्रू लेते हैं तो वो जो ड्रग है वो हमारे पेट के अंदर जाता है, वहाँ उसका डिसइंटीग्रेशन होता है, टूटता है वो, है ना, डिजोल्यूशन होता है उसका। तो उसका जो कुछ हिस्सा रहता है वो तो क्या है एब्जॉर्ब हो जाता है, है ना, जीआईटी के अंदर, और उसका जो कुछ हिस्सा रहता है वो क्या है प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है, और वो क्या है इंटेस्टाइन में पहुंचता है। और इंटेस्टाइन में या तो क्या है वो रीएब्जॉर्ब होके ब्लड स्ट्रीम में पहुंच जाएगा, अगर वो वहाँ पे रीएब्जॉर्ब नहीं होता है तो वो क्या है सीधे एक्सक्रीट हो जाएगा। तो इस तरीके से क्या है हम बोल सकते हैं कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल एक्सक्रीशन इस तरीके से होता है। तो यहाँ बिल्कुल आपको सिंपल याद रखना है, ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा ड्रग ही हमारा एक्सक्रीट हो रहा है जीआईटी के थ्रू, वहाँ पे क्या उसका एब्जॉर्प्शन हो रहा है, लेकिन कुछ जो पार्ट है वो क्या है एब्जॉर्ब अगर नहीं हो पाता है तो वो क्या एक्सक्रीट हो जाता है। कई की कंडीशन में क्या है कि वो क्या है एक्सक्रीट होने से पहले क्या है वो इंटेस्टाइन में पहुंचता है तो वो क्या है रीएब्जॉर्ब भी हो सकता है और वापस से ब्लड में पहुंच सकता है, है ना। तो ये कंडीशन भी हो सकती है, लेकिन उसका अगर रीएब्जॉर्प्शन नहीं होता है तो वो क्या है बाहर निकल जाएगा, है ना, एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। तो कुछ अमाउंट ही होता है ड्रग का जो क्या एक्सक्रीट आउट होता है जीआईटी के थ्रू। तो चलिए अब थोड़ा इसमें देख लेते हैं। तो ड्रग्स को जब क्या है माउथ के थ्रू दिया जाता है तो उनका जो डाइजेशन का जो एंड अप रहता है तो वो क्या स्टमक में होता है उनका एब्जॉर्प्शन, और फिर क्या है इंटेस्टाइन में भी उनका एब्जॉर्प्शन होता है। अगर इन दोनों जगह पे नहीं हो पाता उसका एब्जॉर्प्शन तो वो क्या है एक्सक्रीट आउट हो जाता है। और ड्रग्स का जो एक्सक्रीशन होता है तो वो क्या एक कंडीशन की वजह से होता है, जो ड्रग हमारी बॉडी के अंदर है और जो इंटेस्टाइन है तो उनके बीच में जो कंसंट्रेशन होगा तो उसमें क्या डिफरेंस होने की वजह से ड्रग्स का जो एक्सक्रीशन है वो हो सकता है। तो ये भी एक कंडीशन रहती है। और जो हमारा स्टमक रहता है तो ये क्या है इंपॉर्टेंट रहता है ऐसे ड्रग्स के एक्सक्रीशन के लिए, जैसे कि निकोटीन हो गया, क्विनिन हो गया, है ना। ये क्या है वाटर सॉल्यूबल या फिर क्या है जो आयोनाइज जो ड्रग होते हैं तो इनका जो एक्सक्रीशन रहता है तो वो क्या है प्रॉपरली जो स्टमक के थ्रू या फिर जो जीआईटी रहता है उसके थ्रू उनका एक्सक्रीशन हो जाता है, है ना। तो कुछ जो ड्रग्स ऐसे होते हैं तो जो क्या है मतलब जिनका एब्जॉर्प्शन नहीं हुआ है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल में तो वो क्या है इंटेस्टाइन में पहुंचते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचते हैं, तो उनका तो वो क्या वापस से एब्जॉर्ब हो जाते हैं या तो रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। अगर नहीं हो पाते हैं तो फिर वो क्या है वापस से मतलब एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं। और अगर वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं तो फिर से क्या है वो ब्लड स्ट्रीम में पहुंच जाते हैं और वापस से वो रीयूज होने लगते हैं, है ना। तो इस तरीके से क्या है बेसिकली आपको ध्यान रखना है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल एक्सक्रीशन का। अगर आपको सिंपल वर्ड्स में मैं आपको समराइज कर दूँ तो मान लीजिए कोई हमने ड्रग लिया, वो क्या माउथ के थ्रू हमारे पेट के अंदर गया, तो वहाँ पे क्या डिसइंटीग्रेशन हुआ, डिसोल्यूशन हुआ, उसके बाद उसका एब्जॉर्प्शन भी हो सकता है वहीं पे। और अगर एब्जॉर्प्शन उसका कुछ पार्ट का अगर नहीं हो पाता है तो वो क्या इंटेस्टाइन के अंदर पहुँचेगा। इंटेस्टाइन में क्या होगा, उसका एब्जॉर्प्शन होगा। अगर एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है तो फिर से क्या है वो वापस से एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, और अगर एब्जॉर्प्शन हो जाता है तो वो ब्लड स्ट्रीम में पहुंच के रीयूज हो जाएगा, है ना। तो ये क्या सिंपल सा फंडा है। तो यहाँ पे हमने ख़त्म कर लिए अपने सारे Non Renal Excretion के रूट, है ना। आपको समझ में आ गए होंगे। बस आपको इतना इतना ही याद रखना है क्योंकि एग्जाम में बहुत ज़्यादा इसमें से नहीं पूछा जाता है। तो आप बस याद कर लेना, चीज़ों को समझ लेना, बस इतना ही काफ़ी है। तो हमारा ये जो एलिमिनेशन वाला पार्ट है ये कंप्लीट हो चुका है। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम बायो अवेलेबिलिटी वगैरह के बारे में देखेंगे, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.